ई ट्वेंटी, जैसे मैंने ई ट्वेंटी सबसे पहले स्टार्टिंग में बोला ई ट्वेंटी टेक्नोलॉजी के साथ, तो सबसे पहले मैं आपको बता, hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज आपके सामने खड़ी है brand new K T M R C two hundred two thousand twenty three model, जो आती है ई ट्वेंटी टेक्नोलॉजी के साथ। और बात करें इसके पावर फिगर्स की, तो ये आती है two hundred C C liquid cooled engine के साथ, जो प्रोड्यूस करता है twenty five point eight P S की पावर और nineteen point five N M का टॉर्क। सो गाइस चेक कर लो इसकी एक बार लुक। सबसे पहले ऐसी कुछ होने वाली है। तो चलो अभी चलते हैं इसकी एक राइड लेने और बाकी बातें करेंगे हम चलते चलते, आपको इसके बारे में बाकी सारी चीज़ें बताऊंगा। और ये है इसका मीटर कंसोल, इस टाइप का कुछ होने वाला है। तो चलो एक बार आपको इसकी आवाज़ सुना देता हूँ। और ये है इसकी आवाज़, एक बार साउंड चेक कर लो। सो गाइस सो गाइस सबसे पहली बात ई ट्वेंटी, जैसे मैंने ई ट्वेंटी सबसे पहले स्टार्टिंग में बोला ई ट्वेंटी टेक्नोलॉजी के साथ, तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ ई ट्वेंटी के बारे में। यार गवर्नमेंट नॉर्म्स के हिसाब से ई ट्वेंटी मतलब ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल एडिशन होने वाला है पेट्रोल के अंदर। बाकी चीज़ें मुझे इसके बारे में भी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, बट मैं ई ट्वेंटी के बारे में सिर्फ इतना ही जानता हूँ, वो मैंने आपको बता दिया। और सबसे बड़ी चीज़ इसका सस्पेंशन, भाई मुझे मज़ा आ गया इसको चला के यार। इसका सस्पेंशन ना, मतलब मैंने अब तक ऐसा सस्पेंशन किसी बाइक में नहीं देखा। इसका सस्पेंशन बहुत ज़बरदस्त है यार। और कंपनी क्लेम करती है इसकी स्पीड एक सौ चालीस kilometre per hour top speed, thirty to thirty five के अराउंड इसका माइलेज। और अगेन मेरे लिए मिरर्स बहुत ज़रूरी होते हैं, जो मुझे इसमें थोड़ा सा विजन अच्छा नहीं प्रोवाइड करा रहे हैं। तो गाइस अब अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका पिकअप के बारे में। एक, एक बार इसका पिकअप चेक कर लेते हैं। टॉप एंड तक इसको नहीं लेके जाएंगे क्योंकि मैंने अभी थोड़े देर पहले इसको राइड किया था, आ, इसको मॉर्निंग में मैंने राइड किया था, तो मैं इसको टॉप एंड तक लेके गया था, तो ये थर्टी फाइव तक लिमिटर हिट कर रही थी, मतलब थर्टी फाइव पे जाते ही ये थर्टी टू पे लेके आ जा रही थी वापस, तो लिमिटर आ जाता है वन थर्टी फाइव पे। और कंफर्ट की बात करें तो आर वन फाइव से काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। और बात करें इसकी प्राइस रेंज की, तो ये पड़ी है गाजियाबाद से two lakh fifty eight thousand में। इसका जो कंफर्ट है ना, वो आप स्पोर्ट ट्यूरिंग बोल सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एग्रेसिव बाइक नहीं है। बड़ा जो पॉस्चर ये बिठा रही है ना, वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, मुझे पर्सनली पसंद आया। आ, बाकी जो मैंने जब अब तक जितनी भी बाइक राइड की है ना, आर वन फाइव मैं ओन करता हूँ पर्सनली, तो उसमें मुझे सबसे ज़्यादा एग्रेशन अब तक मिला। जितनी भी बाइक्स मैंने अब तक राइड की ना, K T M R R C three ninety हुई, आर आर थ्री टेन हुई, उन सबसे ज़्यादा एग्रेशन आर वन फाइव में ही है। और ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है उस आर वन फाइव के मुकाबले, तो ये एक बहुत बढ़िया बात है।
तो आप अगर कहीं लंबी राइड पे जाएंगे तो आपको कोई इशू होने वाला नहीं है, बिल्कुल कंफर्ट आप इसको लॉन्ग रूट तक राइड कर सकते हैं। और पर्सनली बताऊं तो मुझे इसका सस्पेंशन यार बहुत ज़्यादा पसंद आया। और इसमें आपको मिलते हैं फ्रंट में नॉन एडजस्टेबल यू एस डी और बैक में आपको मिलता है सिंगल शॉकर। गाइस जो फ्रंट राइडर है ना, जो इसको राइड कर रहा है उसके लिए तो ये काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, बट अगर आप पिलियन के बारे में सोचते हैं, पीछे बैठने वाले के बारे में सोचते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो सकती है, क्योंकि इसकी जो बैक सीट है ना वो बहुत ज़्यादा ऊंची है यार। बैठने वाले को ऐसा लगता है कि पता नहीं कितनी ऊंचाई पे वो बैठा हुआ है। दूसरी बात, जब वो बैठता है ना तो उसको चढ़ने के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है, मतलब अगर आपके साथ कोई लेडीज़ है तो उसके लिए बैठना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। बट ये इसका डीमेरिट नहीं है बिल्कुल भी, स्पोर्ट्स बाइक है, ये इसी टाइप की बनी होती है, तो कोई प्रॉब्लम किसी को नहीं आने वाली है भाई। स्पोर्ट बाइक जो भी परचेज करता है वो ये सब चीज़ें सोच के ही करता है, तो ऐसी कोई समस्या आएगी नहीं। बाकी यही कुछ बातें थी इसके बारे में मैंने आपको बताई। इसका टॉप एंड मैंने आपको बता दिया, माइलेज मैंने आपको बता दिया, कॉस्ट मैंने आपको बता दिया। अगर मैं पर्सनली अपना ओपिनियन बताऊं कि आपको ये बाइक परचेज करनी चाहिए दो हज़ार तेईस में या नहीं, तो मैं डेफिनेटली आपको येस कहूंगा, क्योंकि मुझे इसका कंफर्ट बहुत ज़्यादा पसंद आया। और ये सबसे बड़ी बात एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ आती है, ई ट्वेंटी टेक्नोलॉजी, तो कहीं ना कहीं आपको इसका फ़ायदा डेफिनेटली फ्यूचर में मिलने वाला है। तो यही कुछ बातें थी गाइस, मैंने आपको सारी बातें बताई। और एक बार फिर से लुक चेक कर लो, ये आपके सामने खड़ी है। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैंने आपको सारी बातें बताई जो भी मुझे इस बाइक को चलाने के, राइड करने के बाद मुझे लगा। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, और इस वीडियो के थ्रू जो भी आया वो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं ऐसे ही कंटेंट बनाता रहता हूँ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।